Exercise 12.1 question number 5. Sides of a triangle are in the ratio of 12 is to 17 is to 25 and its perimeter is 540 centimeters. Find its area. यहाँ पे हमें साइड्स की रेशो दी गई है, पेरीमीटर दिया गया है और एरिया निकालना है। तो हमें पहले साइड्स निकालने की ज़रूरत होगी। Let the sides be 12x, 17x and 25x और इनका पेरीमीटर यानी कि इनका सम, साइड्स का सम 540 मिला है और ये भी बन रहा है 54x, x आ रहा है 10 सेंटीमीटर्स। तो साइड्स हो जाएंगी, इस 10 को मल्टीप्लाई करेंगे इनसे तो 120, 170, 250 ये साइड्स हो जाएंगी। एस होता है सेमी पेरीमीटर जो कि 540 डिवाइडेड बाय 2, 270 आएगा। हम इन साइड्स के साथ सेंटीमीटर लगा सकते हैं और एरिया होगा यहाँ से 270 आएगा, यहाँ से 150 और यहाँ से 100 और यहाँ से 20। अब हम इन्हें स्प्लिट करने की कोशिश करते हैं ताकि हम कुछ निकाल सकें। 270 को हम लिख सकते हैं 3 टाइम्स 3 टाइम्स 3 टाइम्स 10। 150 को लिख सकते हैं 3 टाइम्स 5 टाइम्स 10। इसको आगे कंटिन्यू रखेंगे तो ये आ जाएगा 10 टाइम्स 10 और 20 से आ जाएगा 2 टाइम्स 10। अब देखते हैं कि पेयरिंग कितनी हो रही है। ये 3 टाइम्स 3 टाइम्स 3 टाइम्स 3, 10 के 5 आ रहे हैं और 2 टाइम्स 5, 2 टाइम्स 5 भी बन रहा है जो कि 10 दे देगा। तो इस तरह से 6 टाइम्स 10 आ जाएगा। यहाँ से हम 3, यहाँ से 3, यहाँ से 10, 10 और ये भी 10 है, इसलिए यहाँ से भी एक 10 बाहर आ जाएगा। तो 3 times 3 times 10 times 10 times 10, 9000 centimetre square, ये आंसर है।